हिमाचल प्रदेश के जिला चम्बा के दाइरे में आने वाले उपमंदल तीसा के बेरागड के देहगरां गाउंग में एक मकान में आग लगने की घटना सामने आई है घटना बिते दिन देर रात की बताए जा रही है हलांकी इस घटना में जानमाल का नुकसान नहीं हुआ है लेकिन प्रभावित परिवार का पुरा घर जलकर राख हो गया है प्रभावित परिवार के मुताबिक उनके रिहायशी मकान में आग लगी है जिसमें करीब लाखों का नुकसान हुआ है बताया जा रहा है कि घर के पिछली और घास में आग लगने से पूरे मकान में आग लग गई जिस कारण पूरा मकान जलकर राख हो गया है इस घटना के समय मकान में मालिक स्वन्य घर से बाहर था घर की देखभाल करने के लिए एक व्यक्ति को वहाँ पर रखा गया था उधर घटना की सूचना मिलते ही अगनिशामन विभाग की टीम मौके पर पहुँच गई और आग पर काबू पाया लेकिन तब तक पूरा मकान जलकर राख हो गया था घटना रात को करीब 10 बजे की बताई जा रही है उधर DSP सलूनी मयंद चौदरी ने बताया की रात को घटना पेश आई है उन्होंने बताया की पुलिस टीम ने घटना का जायजा लिया हुआ है